Hello dosto, हमारे YouTube channel B S electrical पे आपका स्वागत है। आज की video में हम एक Bluetoothdevice की ऑन ऑफ switch को repair karna सीखेंगे। ये मेरे पास आई नेक्स्ट की Bluetoothdevice है। ऐसी बहुत सारी कंपनी के Bluetoothdevice मार्केट में आती है। कैसी भी Bluetoothdevice हो, उसकी ऑन ऑफ switch को repair कैसे करना है वो आज हम इस video में बताएंगे। तो चलो फ्रेंड्स, इसके जो कवर है, सबसे पहले तो आपने इसका जो कवर है उसको ओपन कर लेना है। तो एक स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से आपने इसके जितने भी स्क्रू होते हैं, अलग-अलग Bluetoothdevice के अलग-अलग जगह पे स्क्रू दिए होंगे, तो आपने उस स्क्रू को हटा लेना है। हटाने के बाद इसके कवर को ओपन करना है। चलो मैं इसका पहले से ही मैंने कर रखा है ताकि वीडियो लंबी ना हो, तो इसलिए मैं आपको डायरेक्ट दिखा रहा हूँ। स्क्रू मैंने पहले से ओपन कर रखे थे, तो आपने बहुत आराम से इसको बाहर निकालना है, ठीक है। ये वाली इसको आप फ्रेंड्स ऑन ऑफ करके देखें। मैं इसको ऑन कर रहा हूँ। ऑन करने पे मेरी Bluetoothdevice है वो ऑन नहीं हो रही है, ठीक है। तो क्योंकि इसकी एलईडी ग्लो करेगी, इससे एक आवाज़ आएगी Bluetoothdevice ऑन की, वो भी नहीं आ रही है। तो मैं इसको दोबारा फिर ऑन करके देखता हूँ, तो ये ऑन नहीं हो रही है फ्रेंड्स, ठीक है। तो इसको हम repair कैसे करेंगे, चलो हम देखते हैं फ्रेंड्स। सबसे पहले तो इसके पिन होती है, तीन पिन होती है, इसके नीचे तीन पिन दी गई है। आप उसको कोई भी तीन पिन में से कोई भी दो पिन को आप शॉर्ट करें। शॉर्ट करने के बाद आपको पता चल जाएगा हमारी Bluetoothdevice ऑन हो रही है या नहीं हो रही है। कोई भी आप दो पिन को शॉर्ट करें। आप स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से भी उसको शॉर्ट कर सकते हैं, एक वायर का टुकड़ा लेकर उसको शॉर्ट कर सकते हैं, ठीक है। आप टेस्टर की हेल्प से भी शॉर्ट कर सकते हैं। कैसे भी उन दोनों पिन को शॉर्ट करना, कोई भी दो पिन आप फ्रेंड्स ले सकते हो। तो फ्रेंड्स मैं कोई भी दो पिन को शॉर्ट करूँगा तो हाँ
ये देखिए friends,
Welcome to iNet. The Bluetooth device is ready to pair.
आप देख सकते हैं एलईडी ग्लो कर गई है, आपको आवाज़ भी आ गई होगी। तो वो ऑन हो गई है दो पिन को शॉर्ट करने पे। तो फ्रेंड्स इसको repair करने के दो तरीके हैं। एक तो आप इस पर कोई भी मशीनी ऑयल डालें, क्योंकि जो switch के कॉन्टैक्ट है वो ख़राब हो जाते हैं, तो ख़राब उस पर रस्ट वगैरह आ जाती है, तो प्रॉपर कंटेक्ट बन नहीं पाता है। तो इसीलिए आप उसके अंदर एक कोई भी मशीनी ऑयल डाल दें, पेट्रोल डाल दें, तो उसके कॉन्टैक्ट क्लीन हो जाएंगे। तो सेकंड जो तरीका है फ्रेंड्स, जो आपने तीन पिन देखी थी, तीन पिन के नीचे आप दो वायर लें, उन दोनों वायर, कोई भी जो दो पिन आपने शॉर्ट की थी, दो पिन शॉर्ट की थी, उन दो शॉर्ट पिन, दो पिन के ऊपर दो वायर लगाएं, उन दोनों वायर को आप बाहर निकाल लें और बाहर निकाल के Bluetoothdevice के बाहर निकाल लें, तो उसको शॉर्ट करें तो आपका काम हो जाएगा। तो ये फ्रेंड्स बैटरी है, तो आप जब भी उसका काम करें, काम करने से पहले इस बैटरी को हटा दें, प्रॉपर कनेक्टर को हटा दें। ओके फ्रेंड्स, इसके बाद मैं इसके अंदर मशीनी ऑयल डालूंगा। पहले तो काम मेरा मशीनी ऑयल डाल के देखूंगा, जहाँ पेट्रोल भी डाल सकते हैं तो ऑन हो जाती है तो ठीक है, नहीं तो फिर मैं दो वायर लगा के उसको बाहर निकाल के उससे भी काम चला लूँगा। जेकर आप फ्रेंड्स देसी जुगाड़ नहीं करना चाहते हैं दो वायर का, तो आप इसको switch को चेंज भी कर सकते हैं, switch नहीं भी लगा सकते हैं आप, जेकर आपको switch मिल जाती है। ये मेरे पास मशीनी ऑयल है, तो मैं इस मशीनी ऑयल को इसके अंदर डालूँगा। तो ऑयल को डाल के आप इसको कंटिन्यू ऑन ऑफ करें तो कॉन्टैक्ट को प्रॉपर क्लीन हो जाएगा, अंदर से कॉन्टैक्ट क्लीन हो जाएंगे। क्लीन होने के बाद आप दोबारा बैटरी को लगाएंगे तो उसके बाद चेक करेंगे। तो फ्रेंड्स मैंने ये इसके अंदर प्रॉपर इसको क्लीन कर लिया है, ठीक है। तो, तो इसके बाद मैं इसके अंदर बैटरी को लगाऊंगा। तो फ्रेंड्स थोड़ा टाइम आप इसको सूखने के लिए भी छोड़ें, जेकर आप कोई ऑयल यूज़ कर रहे हैं, मशीनी ऑयल वगैरह, ठीक है, तो उसको थोड़ा टाइम सूखने के लिए दो चार मिनट के लिए छोड़ दें। तो अब इसके अंदर मैं बैटरी लगा दूंगा, बैटरी का कनेक्टर लगा दूंगा। तो इसके बाद मैं इसको ऑन करके देखूंगा फ्रेंड्स।
Welcome to iNet, the Bluetooth device.
ये देखिए फ्रेंड्स, ये प्रॉपर ऑन हो चुका है, आपको आवाज़ भी आ रही होगी, ये प्रॉपर ऑन हो चुका है। तो हमारा काम ऐसे हो गया। सेकंड जो मैंने आपको रिपेयरिंग बताई थी वो है जो नीचे की तीन पिन होती है, जो फर्स्ट और जो लास्ट वाली पिन को छोड़ देना, पहली और लास्ट वाली पिन को छोड़ देना, और दूसरी और तीसरी पिन है जो आपको दिख रही है, जो आपने जो हमने शॉर्ट की थी, शॉर्ट करने पर ये ऑन हो जाती है। आप भी कोई जो पिन आप शॉर्ट करेंगे, शॉर्ट करने के बाद ऑन होती है, उन दो पिन के ऊपर आपने दो वायर लगानी है और उसको बाहर निकाल लेना, और जब भी आपको इसको ऑन करना होगा तो उनको शॉर्ट कर देना, तो ऐसे आपका काम हो जाएगा। ओके फ्रेंड्स, जेकर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना।